नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel learn Till life में। तो आज है 5th November और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं, यानी कि the Hindu editorial के जो भी इंपॉर्टेंट वोकैब्स होते हैं उससे कवर कराया जाता है। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये हमारा सोशल मीडिया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपको सेशन का PDF चाहिए तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे सेशन का PDF प्रोवाइड किया जाता है। तो आइए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट वर्ड क्या रहने वाला है। फर्स्ट वर्ड है डोंट। अगर डोंट की बात करें तो ये एक वर्ब है। डोंट क्या है? एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to make somebody feel nervous and less confident about doing something. बहुत देखिए क्या होता है कि अगर कोई काफ़ी ज़्यादा अपने काम को लेकर एक्साइटेड है और वो करना चाहते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो उसको नीचे गिराने के चक्कर में उसको क्या कर देते हैं, डिस्करेज कर देते हैं। ठीक है, तो डोंट मतलब वही होता है कि उसको नर्वस कर देना, लेस कॉन्फिडेंट बना देना ताकि वो काम नहीं कर पाए। तो डोंट मतलब I hope आप समझ गए होंगे कि हिम्मत तोड़ना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हिम्मत तोड़ना, यानी कि जो जिनके जो थोड़ा बहुत हिम्मत जुटा के कोई काम करने में लगते हैं तो पीछे से पैर खींचने वाले जो आ जाते हैं वो क्या करते हैं, उनको डोंट कर देते हैं, यानी कि हिम्मत तोड़ देते हैं। तो सिनोनिम्स की बात करें तो डिस्करेज हो सकता है, इंटीमिडेट हो सकता है, डिसहार्टन हो सकता है, फिर स्केयर हो सकता है। तो ये सब क्या हो गए, इसके सिनोनिम्स हो गए। तो वर्ड don't हो गया जो एक वर्ब है जिसका मीनिंग क्या होता है, हिम्मत तोड़ना। तो साथ में रिवाइज करना है, और अगर जो वर्ड पहली बार सुन रहे हैं तो चाहे तो नोट भी कर सकते हैं या फिर PDF के थ्रू भी रिवाइज कर सकते हैं। तो डिस्करेज, इंटीमिडेट, डिसहार्टन या फिर स्केयर क्या हो गया, इसके सिनोनिम्स हो गए। तो साथ में जो भी रिलेटेड पिक्चर होता है वो भी इंसर्ट कर दिया जाता है ताकि आप विजुअलाइज करके वर्ड को याद कर सकें। देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड क्या है, परमिट। देखिए यहाँ पे परमिट दो होता है, एक permit P E R M I T होता है, लेकिन ये M E A T E वाला है। तो इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा कि to spread to every part of an object और ए प्लेस, यानी किसी ऑब्जेक्ट को सब जगह पे फैला देना, स्प्रेड कर देना, ठीक है, हर जगह पे, उसको परमिट बोलते हैं। और जो P E R M I T होता है परमिट, मतलब उसका मतलब होता है अनुमति, यानी कि जो आप देखते होंगे बहुत सारे ट्रक वगैरह पे परमिट लिखा होता है, national permit, all India permit, यानी कि वो हर जगह जाने का के लिए वो अलाउड है। तो इस परमिट का मतलब क्या होगा कि किसी चीज़ को फैलाना हर जगह, ठीक है, यानी कि तर, तर मतलब देखिए तरी करना होता है। जैसे अब घर वगैरह बनता है तो दीवार को भिगाया जाता है पानी से ताकि उस पर सीमेंट अच्छे से स्टिक हो। तो परमिट मतलब वही हुआ तर, यानी कि तरी करना। सिनोनिम्स की बात करें तो परवेड हो सकता है, सफ्यूज हो सकता है, इम्ब्यू, फिल, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। जैसे यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं ये पानी से सब किस सब चीज़ को क्या किया जा रहा है, तर किया जा रहा है, ठीक है। तो परमिट मतलब I hope समझ गए होंगे क्या होता है तर करना, यानी कि किसी चीज़ को स्प्रेड करना हर जगह पे। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है फोमेंट। फोमेंट यहाँ पे एक वर्ब है। फोमेंट क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू क्रिएट ट्रबल और violence to make it worse, मतलब किसी चीज़ को वर्स यानी कि बेकार बनाने के लिए, बुरा बनाने के लिए उस ट्रबल और वायलेंस क्रिएट करना, ठीक है, यानी कि समस्या या फिर अहिंसा, सॉरी हिंसा, ठीक है, वायलेंस मतलब हिंसा होता है, तो ट्रबल और वायलेंस क्रिएट करना ताकि कोई चीज़ खराब हो जाए, यानी कि उत्तेजना इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। तो उत्तेजना से का कल एक और वर्ड कराए थे, कवर कराए थे, तो कमेंट सेक्शन में बताइए कि कल कौन सा वर्ड आप सीखे थे जिसका मीनिंग था मतलब उत्तेजना था। तो यहाँ पे फोमेंट मतलब ही उत्तेजना हो गया, जिसका अगर सिनोनिम्स देखें तो इंसाइट हो सकता है। इंसाइट मतलब क्या होता है, भड़काना किसी को, ठीक है, क्या करना, भड़काना। तो प्रोवोक मतलब ही भड़काना होता है, इंस्टिगेट या फिर स्टीयर अप, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। तो फोमेंट मतलब क्या हो गया, यानी कि भड़काना, किसी को उत्तेजित कर देना। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो थोड़ा सा उनको समझ में नहीं आता है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, और कुछ लोग उसको भड़का के कुछ गलत करवा के मजे ले, लेते हैं। तो ऐसे लोगों को क्या बोलते हैं, फोमेंट, जो क्या करते हैं, उत्तेजित कर देते हैं, भड़का देते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है एधेयर। एधेयर की बात करें तो ये वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू स्टिक टू समथिंग, यानी किसी चीज़ को चिपकाना, उसको एधेयर बोलते हैं, ठीक है। तो चिपकना इसका हिंदी मीनिंग हो गया। सिनोनिम्स की बात करें तो स्टिक, क्लिंग, कोहेयर या फिर बॉन्ड, ये सब क्या हो गया, इसके सिनोनिम्स हो गए। तो आप फिजिक्स में कोहेसिव और एधेसिव फोर्स पढ़े होंगे, तो वही एधेयर मतलब क्या होता है, चिपकना होता है। तो सिनोनिम्स क्या हो गया, स्टिक, क्लिंग, कोहेयर या फिर बॉन्ड। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो वर्ड है ओवरवीनिंग। ओवरवीनिंग यहाँ पे एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है showing that you are too confident और प्राउड, मतलब दिखाना कि आप किसी काम को लेके या किसी चीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं, यानी कि भरोसेमंद है, ठीक है, या फिर प्राउड यानी कि आत्मविश्वास आपका काफ़ी ज़्यादा है, किसी चीज़ को लेके आत्मविश्वास काफ़ी ज़्यादा है, सेल्फ कॉन्फिडेंट, तो उसको ओवरवीनिंग बोलते हैं। और इसके सिनोनिम्स की बात करें तो एरोगेंट हो सकता है, हॉटी, कॉन्सीटेड या फिर ओपीटी, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जहाँ पे इस बंदे को देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा ये कॉन्फिडेंट लग रहा है, ठीक है, अपने काम को लेके या किसी भी चीज़ को लेके। तो ओवरवीनिंग मतलब क्या हो गया, आत्मविश्वास यानी कि self confidence, arrogant, haughty, conceited या ओपीटी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो देखिए सबसे पहले आप एक एक चीज़ हम आपको डेली बताते हैं कि जो भी वर्ड सीख रहे हैं इसे सेंटेंस बनाइए। क्या कीजिए, खुद से सेंटेंस बनाने की कोशिश कीजिए। बहुत सारे मतलब स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर आप भी इसमें इंसर्ट कर दीजिए एक सेंटेंस ताकि समझ में आए वर्ड, तो हम आपको वो डेली लाइफ से रिलेट करके बताते ही हैं। जब आप खुद से सेंटेंस बनाना सीखिए, वो आपके लिए हम छोड़ देते हैं। जब जब तक आप खुद से मेहनत नहीं करेंगे कुछ सीखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सीखना है तो थोड़ा बहुत खुद से दिमाग लगाइए, इससे इमेजिनेशन पावर आपका इंक्रीज होगा। और आप एसएसबी वगैरह का तैयारी करेंगे तो उस टाइम वेट सेक्शन में यानी कि जो वर्ड एसोसिएशन टेस्ट होता है उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो देखिए नेक्स्ट वर्ड है फ्लेक्स। फ्लेक्स की बात करें तो ये वर्ब है, ठीक है। फ्लेक्स क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू बेंड, मूव और स्ट्रेच एन आर्म और ए लेग और pull a muscle tight specially in order to prepare for a physical activity. Flexibility आप वर्ड सुने होंगे, यानी कि बहुत लोग क्या होते हैं काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं। जब आप जिम्नास्टिक वगैरह देखते होंगे तो उसमें उन लोगों का बॉडी कैसा होता है जो जिम्नास्ट करते हैं, काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, यानी कि लचीला होता है।
तो फ्लेक्स मतलब वही होता है कि अपने बॉडी को थोड़ा बहुत घुमाना फिराना, मतलब मूव कराना, बेंड कराना, ताकि थोड़ा सा वार्म अप हो जाए कि कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करने से पहले। जैसे आप देखते होंगे प्लेयर्स को जो क्रिकेट या फुटबॉल खेलने जाता है तो उससे पहले थोड़ा अपने बॉडी को क्या करते हैं, मूव करते हैं, स्ट्रेच करते हैं, ताकि वो थोड़ा सा वार्म अप हो जाए, ठीक है। तो फ्लेक्स मतलब क्या होता है कि झुकाना, मुड़ाना, ये सब हो हो जाएगा, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो डिफॉर्म, इंक्रीज, क्रुक या फिर टर्न क्या हो जाएगा, इसके सिनोनिम्स हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे पिक्चर भी में भी दिखाया गया कि ये क्या कर अपने हाथ को ऐसे मोड़े हुआ है। इस तरह कौन करता है, जब आप देखते होंगे पहलवानी वगैरह में जब कुश्ती लड़ाई होता है तो इस तरह ही जो पहलवान होते हैं वो करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है स्टैम्प। स्टैम्प की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to put your foot down heavily and noisily on the ground. देखिए इसका दो मीनिंग होता है, एक तो स्टैम्प पेपर, अब देखे होंगे जो स्टैम्प मुहर होता है स्कूल या कोई भी ऑफिशियल चीज़ जो जिस पे होता है क्या होता है, एक मुहर होता है जो वहाँ का ऑफिसर होता है उसका, तो स्टैम्प मतलब एक मुहर होता है। और दूसरा मीनिंग ये होता है कि जो जब कोई इंसान अपने पैर पटक के तेज़ आवाज़ निकालता है तो उसको भी हम स्टैम्प बोल सकते हैं, ठीक है। तो मुहर इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो मार्क, ब्रांड, इम्प्रिंट या फिर इम्प्रेस हो जाएगा। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे आप पोस्टल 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 कोड का देख सकते हैं, मुहर यहाँ पे दिखाया गया है, जो पोस्ट ऑफिस का कुछ मुहर यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है। तो देखिए ये यहाँ पे स्टैम्प का एक ऐसे इस वो इसका एक डेली एग्जाम्पल, डेली लाइफ से एग्जाम्पल बता देते हैं कि जो छोटे बच्चे होते हैं जब उनको वो बजने वाला शूज़ या स्लीपर पहना दिया जाता है तो खूब कूद कूद के, बहुत मतलब ज़्यादा कूद कूद के चलते हैं ताकि उससे आवाज़ निकले, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है इम्पोजिशन। इम्पोजिशन यहाँ पे एक नाउन है क्योंकि आई ओ एन एक नाउन सफिक्स होता है, ठीक है। तो आपको जो भी सफिक्स दिखे वो नोट कर लेना है, क्योंकि बार बार जब आप नोट करेंगे तो वो चीज़ आपके दिमाग में हमेशा के लिए बैठ जाएगा और आगे चल को आगे चल के दिक्कत नहीं होगा। तो इम्पोजिशन का मीनिंग का बात करें तो मीनिंग होता है the act of introducing something such as a new law और रूल और ए न्यू टैक्स, यानी कि कोई नए तरह का टैक्स लाना, ठीक है, या रूल या कोई नया कानून लाना, तो उसको इम्पोजिशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इम्पोजिशन। जैसे मान लीजिए कि जब जीएसटी आया था, जीएसटी का फुल फॉर्म क्या होता है आपको पता है? अगर पता है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए, और साथ में ये भी बताइएगा कि जीएसटी जीएसटी को कब इम्पोज किया गया था, यानी कि कब लागू किया गया था, ठीक है। तो इम्पोजिशन मतलब होता है आरोपण, यानी कि कोई नए तरह का जो टैक्स होता है, रूल होता है, नियम, उसको लागू करना। सिनोनिम्स की बात करें तो इन्फ्लिक्शन हो सकता है, लेवी हो सकता है, एप्लीकेशन हो सकता है, या फिर डिमांड हो सकता है, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो जीएसटी से रिलेटेड आइए आपको थोड़ा सा कुछ बता देते हैं कि अगर मतलब आपसे पूछा जाए कि सबसे हाईएस्ट अभी तक जीएसटी कब कलेक्ट किया गया, तो अप्रैल 2022 का किया गया, और सेकेंड हाईएस्ट जो हाल ही में अभी अक्टूबर बीता है उसमें किया गया, ठीक है। तो ये दो चीज़ आप याद रखिएगा, ये करंट अफेयर्स से रिलेटेड है, नहीं तो आप वीडियो देख सकते हैं, करंट अफेयर्स का भी डेली वीडियो अपलोड होता है जो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड क्या है, व्रेथ। व्रेथ यहाँ पे एक नाउन है। व्रेथ क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है एक्सट्रीम एंगर, यानी कि बहुत ज़्यादा गुस्सा।
कोई कोई होता है इंसान जो थोड़ा थोड़े बात पे ही काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करने लगता है और काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, तो एक्सट्रीम एंगर बोल सकते हैं कि रोष, ठीक है, रोष में आ जाना, बहुत ज़्यादा गुस्सा में आ जाना। सिनोनिम्स की बात करें तो रेज हो सकता है, एंगर हो सकता है, फ्यूरी हो सकता है, फिर आउटरेज हो सकता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि ये बंदा क्या है, गुस्से से आग बबूला हो चुका है, ठीक है, क्या हो गया, गुस्से से आग बबूला हो चुका है चुका है। तो यहाँ पे वर्ड क्या हो गया, व्रेथ। व्रेथ एक नाउन है जिसका मीनिंग क्या होता है, रॉस होता है, यानी कि एक्सट्रीम एंगर, यानी कि काफ़ी ज़्यादा गुस्सा। आप फिल्म देखे होंगे फ्यूरी, यहाँ पे फास्ट एंड फ्यूरियस, तो फ्यूरी मतलब क्या होता है, गुस्सा, ठीक है, फ्यूरी मतलब क्या होता है, गुस्सा। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है कंसिलिएटरी। कंसिलिएटरी एक एडजेक्टिव है। कंसिलिएटरी क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है हैविंग द इंटेंशन और effect of making angry people calm। यानी कि अब जो यहाँ पे अभी हम पीछे बात किए थे गुस्से वाले इंसान के बारे में, तो यहाँ पे उस इंसान का बात होता है जो मतलब जिसका इंटेंशन हो कि जो गुस्से वाले पर्सन है उसको शांत कराना, क्या करना, काम कर देना, शांत कर देना, तो उसको कंसिलिएटरी बोलेंगे, यानी कि सुलह समझौता। कि जब कोई गुस्सा होता है तो उसको क्या किया जाता है, समझौता करके उसको कैसे भी मना लिया जाता है, ठीक है। जैसे छोटे बच्चे होते हैं वो गुस्से से चिल्लाने लगते हैं या फिर रोने लगते हैं, तो क्या किया जाता है, उनको चॉकलेट वगैरह दे के सुलझा दिया जाता है मैटर। तो सिनोनिम्स की बात करें तो प्रिपिटिएटरी हो सकता है या फिर कॉम्प्रोमाइजिंग हो सकता है, पैसिफिक हो सकता है, एपीजिंग हो सकता है, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो जब कोई चीज़ मतलब सुलझा दिया जाता है तो क्या ये किया जाता है, उससे हाथ मिलाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हाथ मिलाने का पिक्चर दिखाया गया। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है एल ए। एल ए की बात करें तो एक नाउन है, ठीक है। एल ए एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a country that has agreed to help and support another country specially in a case of war. यानी कि जब वॉर होता है, यानी कि जब युद्ध वगैरह छिड़ता है अलग अलग देश के बीच में, तो ऐसा देश जो उस देश को सहायता करे जो थोड़ा सा वीक हो या फिर जिसको सहायता की ज़रूरत हो, तो उसको ही बोलते, तो उसको क्या बोलेंगे, एल ए बोलेंगे, यानी कि मित्र बोल सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि अभी रसिया यूक्रेन का वार चल रहा है, तो कोई ना कोई कंट्री होगा जो यूक्रेन का हेल्प कर रहा है या फिर कोई रसिया के साइड से है, तो उसको क्या बोलेंगे, एल ए बोलेंगे, यानी कि वो एज ए फ्रेंड क्या करेगा, उसको हेल्प करेगा in the case of war, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो एसोसिएट बोल सकते हैं, यूनाइट बोल सकते हैं, फ्रेंड बोल सकते हैं, फिर कंबाइन बोल सकते हैं। तो जैसे अपना इंडिया है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, नेपाल हो गया, बांग्लादेश हो गया या फिर श्रीलंका हो गया, जो भी पड़ोसी देश है और एक पाकिस्तान को छोड़ के, वो तो बेचारा ख़त्म ही है, क्योंकि वो हमेशा हम लोग से भिड़ता रहता है, तो उसको तो मेरे हिसाब से करना भी नहीं चाहिए, लात मार के भगा देना चाहिए। लेकिन बाकी ये सारे जो अच्छे हैं इन सब के साथ देश के अपने का है फ्रेंडली रिलेशनशिप है, ठीक है। तो एल ए मतलब क्या हो गया, मित्र हो गया, यानी कि फ्रेंडली बोल सकते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड क्या है, ब्लॉक। ब्लॉक एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a group of country that work closely together because they have similar interest, ठीक है। यानी कि एक ग्रुप ऑफ कंट्री, यानी कि बहुत सारे कंट्री का एक समूह जो क्या कर रहा है, किसी काम को एक साथ मिलकर करना चाहते हैं क्योंकि उनका उस चीज़ में सिमिलर इंटरेस्ट है, यानी कि जो उनका इंटरेस्ट है, जो रुचि है वो क्या है, एक जैसा है, तो उसको ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो कोलिजन बोल सकते हैं, फैक्शन बोल सकते हैं, फेडरेशन बोल सकते हैं, फिर एलियंस बोल सकते हैं। तो मतलब गठबंधन करके किसी काम को करना एक साथ मिलके ऑर्गेनाइजेशन बना के, तो उसको ही ब्लॉक बोलेंगे।
नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, टैक्टिक। टैक्टिक एक यहाँ पे नाउन है। टैक्टिक क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है the particular method you use to achieve something. मतलब किसी चीज़ को पाने के लिए एक खास तरह का जो तरीका अपनाना उसको ही क्या बोलते हैं, टैक्टिक बोलते हैं। यानी कि इसको अगर हिंदी में बोलें तो रणनीति बोल सकते हैं। जैसे कोई भी काम करने से पहले थोड़ा सा एक रणनीति बना लेना चाहिए कि किस तरह किस तरह करना है। जैसे आप देखें, अगर मनी हेस्ट नहीं देखे होंगे तो देखिएगा, बहुत अच्छा वेब सीरीज है, उसमें जो प्रोफेसर होते हैं काफ़ी ज़्यादा रणनीति बना के काम करते हैं, ठीक है, तब जाके वो बैंक लूट पाते हैं। तो या फिर आप क्रिकेट वगैरह में देखते होंगे जब थोड़ा सा मैच का आखिरी टाइम होता है तो क्रिकेटर सब एक ग्रुप बना के तुरंत वो क्या करते हैं, एक टैक्टिक लगाते हैं, यानी कि रणनीति बना लेते हैं कि अब कैसे फील्डिंग करना है, कैसे बैटिंग करना है। तो सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम स्ट्रेटजम हो सकता है, प्लान हो सकता है, स्ट्रेटजी हो सकता है, फिर प्लॉय हो सकता है। तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जो भी आप पहली बार वर्ड सुन रहे हैं उसको क्या करना है, नोट कर लेना है, ठीक है। नोट करने से बार बार चीज़ें याद हो जाती है, या फिर रिपीट करते रहिए साथ में, जब बोल रहे हैं तो उसको साथ में बोलने का आदत डालिए। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड क्या है, हॉकिस। हॉकिस की बात करें तो ये एक एडजेक्टिव है। ये क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है preferring to use military action rather than peaceful decision in order to solve a political problem. मान लीजिए कि कोई पॉलिटिकल प्रॉब्लम चल रहा है तो वहाँ पे शांति से मैटर सुलझाने के बजाय क्या करना कि मिलिट्री एक्शन कर लेना, ठीक है। क्या करना, मिलिट्री एक्शन प्रेफर करना, यानी कि उसको यूज करना, तो उसको हॉकिस बोलेंगे। यानी कि जो ऐसा काम कर रहा है उसको हम क्या बोल सकते हैं, युद्धकारी बोल सकते हैं। जो मैटर सॉल्व करना चाहता है वो बस लड़ाई के मूड में हो, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, युद्धकारी बोलेंगे, यानी कि हॉकिस। सिनोनिम्स की बात करें तो वार लाइक, बेलिकोस, मिलिटेंट या फिर बेलीग्रेंट हो जाएगा। ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो यहाँ पे हॉक का पिक्चर दिखाया गया। हॉक क्या है, एक हॉक चिड़िया है, यानी कि बाज जिसको हिंदी में बोलते हैं। तो ये क्या करता है कि शिकार करता है, यानी कि दूसरों पे अटैक करके तब उसका भोजन बनाता है, तो इसलिए इसको यहाँ पे दिखाया गया है। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड, और ये आज के सेशन का लास्ट वर्ड रहेगा। तो वर्ड है सबवर्सिव। सबवर्सिव यहाँ पे क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a person who try to destroy और डैमेज अ गवर्नमेंट और political system by attacking it secretly और इनडायरेक्टली। मतलब एक ऐसा इंसान जो सरकार या फिर जो पॉलिटिकल सिस्टम है, जो राजनीतिक तंत्र है, उसको क्या करना, गुप्त रूप से डिस्ट्रॉय करने का कोशिश करता है, उस इंसान को सबवर्सिव बोल सकते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, सबवर्सिव यानी कि विध्वंसक बोल सकते हैं। क्या, विध्वंसक, यानी कि जो उस चीज़ को तबाह करना चाहता है, डिस्ट्रॉय करना चाहता है। सिनोनिम्स की बात करें तो रिवॉल्यूशनरी, इंसर्जेंट, सेडिशियस, रिवॉल्यूशनिस्ट, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो इंसर्जेंट भी बहुत बार हम कवर कराए हैं, जैसे कि हमको याद है कि बहुत बार ये कवर हुआ है, ठीक है। और बार बार हम यही बताते थे तालिबान वाला एग्जाम्पल लेके। तो शुरू से अगर आप सेशन देख रहे हैं तो आपको खुद अभी पता चल गया होगा कि सेशन लगाने के क्या बेनिफिट्स हैं। और अगर आप नए हैं, आज पहली बार देख रहे हैं, तो आपको होमवर्क जरूर करना है, ठीक है। होमवर्क आपको कमेंट सेशन में कमेंट करना है। देखिए अब आपको होमवर्क की तरफ ले चलते हैं। तो कल स्टूडेंट जिनका नाम है पूरन सिंह मधुरी, मुरीदया, ठीक है, पूरन सिंह मुरीदया ने काफ़ी अच्छा अच्छा सेंटेंस बनाया है। तो आइए देखते हैं क्या क्या सेंटेंस बनाया है। तो पहले एक प्रॉक्सी से इन्होंने सेंटेंस बनाया, प्रॉक्सी से सेंटेंस बनाया है please take my proxy for this lecture, ठीक है। और दूसरा सेंटेंस बनाया है you can vote by proxy. क्या कर, ये दो दो सेंटेंस इन्होंने बनाया है। और नेक्स्ट वर्ड था एंटिटी, तो एंटिटी से इन्होंने क्या बनाया है, the two companies will combine to form a new entity. तो काफ़ी ज़्यादा इनका अच्छा प्रयास है, ऐसे ही सेंटेंस बनाते रहिए, आपको खुद बेनिफिट होगा आगे चल के। नेक्स्ट इन्होंने बनाया प्रोवोकेटिव, प्रोवोकेटिव से सेंटेंस बनाया है his provocative words only fuelled the argument further. तो बहुत अच्छा सेंटेंस आपने बनाया, thank you, आपने मेरा बात माना और आपको खुद अच्छा फील हो रहा होगा जब जब आप सेंटेंस बनाए होंगे। तो आप अगर जो जो स्टूडेंट देख रहे हैं और नहीं बनाया सेंटेंस तो आज से बनाना शुरू कर दीजिए और आप टेलीग्राम पे शेयर कर सकते हैं अपना होमवर्क। तो आज के लिए इतना ही। I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।